Bihar शिक्षा विभाग में मचा कोहराम, नहीं लौटे अपर मुख्य सचिव k.k pathak, फर्जीवाड़ा बना मुख्य कारण। नमस्कार, आदाब और दिल से प्रणाम आप तमाम शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ तमाम प्यारे प्यारे साथियों को। मैं हूं एस के चौधरी। साथियों, आज का वीडियो बहुत ही अहम है क्योंकि नहीं लौटे हैं k.k pathak महोदय बिहार में अपने पूर्व के पदों पर। आखिर उन्होंने क्या कहा है, आज हम इस वीडियो में खुलासा करेंगे। इसके लिए आवश्यक है कि आप सभी इस वीडियो के अंत तक बने रहेंगे, क्योंकि हम ये भी बताएंगे कि बिहार की शिक्षा व्यवस्था उनके जाने से बेपटरी हो चली है। साथियों, जिन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो कृपया सब्सक्राइब कर लेंगे। साथियों, आप सभी अवगत है कि बीते दिनों अपर मुख्य सचिव k.k pathak महोदय द्वारा बिहार के शिक्षा जगत में ऐसे ऐसे कार्य किए गए जिसका नतीजा हुआ कि बिहार की शिक्षा जगत में अभूतपूर्व क्रांति आई थी और शिक्षा विभाग पटरी पर आए थे। भले ही उनके द्वारा लिया गया निर्णय ढेर सारे लोगों के हित में नहीं रहे होंगे, बहुत सारे लोगों के परेशानियां बढ़ा दी होंगी, लेकिन हम अपनी आत्मा से पूछ सकते हैं, ये हमारी आत्मा गवाह दे रही है कि उनके द्वारा लिया गया निर्णय बहुत हद तक बिहार के शिक्षा जगत के लिए काफ़ी सराहनीय थी और बिहार के तमाम छात्रों के भविष्य के लिए काफ़ी सुनहरा था और काफ़ी फायदेमंद था। परंतु न जाने किसी की नज़र लग गई और उस नज़रों के उपरांत गलत राजनीति के शिकार हो बैठे अपर मुख्य सचिव k.k pathak. साथियों, बीते कल उन, उनसे तमाम पदाधिकारियों द्वारा संपर्क स्थापित किया गया। उनके पास जाकर अपने पूर्व के पदों पर लौटने हेतु मनाने का प्रयास किया गया, परंतु k.k pathak महोदय ने ये कहकर आने से इनकार कर दिया कि सब कुछ सहा जा सकता है, परंतु स्वाभिमान के साथ खिलवाड़ को कदापि सहा नहीं जा सकता। साथियों, उनके दिलों को ठेस पहुंची है। ऐसे जाबाज इंसान के करतूतों पर सवाल उठाई गई, उन्हें ठेस पहुंचाया गया, गलत भावना के शिकार हुए, कैसे आ सकते हैं। इसके बजाय उन्होंने अपनी छुट्टी अब 30 जनवरी 2024 तक बढ़ा ली है और इसका पत्र उन्होंने सामान्य प्रशासन विभाग बिहार सरकार को भी भेज दी है। अब सवाल उठ रहा है कि आखिर नहीं लौटने का कारण क्या है और उनके चले जाने का कारण क्या था। हमने पहले भी आपको बताया था और अभी भी खुलेआम कह रहा हूं साथियों कि k.k pathak महोदय ने अपनी योजना रणनीति बनाई थी कि बीपीएससी ने जिन अभ्यर्थियों को चयन कर भेजा है हम उसे अंदर तक जांच करेंगे। किसी भी सूरत में फर्जी अभ्यर्थी को स्वीकार नहीं किया जाएगा। अगर वे शिक्षक बन बैठे हैं तो उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा। इसी के तहत उन्होंने थंब इम्प्रेशन का कार्य शुरू किया था, जिसका नतीजा है कि आज ढेरों संख्या में फर्जीवाड़े के खुलासे हो रहे हैं। साथियों, हम आपको बता दें कि अभी तक आपने फर्जीवाड़े के नाम पर मुन्ना भाई का नाम सुना होगा, लेकिन अब हमारे सामने मुन्नी बहन भी फर्जीवाड़ा के रूप में आ चली है। वो बेगूसराय जिले के अंतर्गत एक नूमा कुमारी शिक्षिका थी, जो कि फर्जीवाड़े के तहत बहाल हुई थी, टीआरई वन के अंतर्गत बहाल हुई थी। उनका थंब नहीं मिला है और उन्हें पुलिस गिरफ्तार कर जेल भेज दी है। तो साथियों, इतना ही नहीं, उन्होंने फर्जीवाड़ा को पकड़ने का पूरा प्रयास किया था और टीआरई टू के अंतर्गत उन्होंने ये भी घोषणा की थी कि चाहे जो भी हो, हम तमाम अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र की भी जांच करेंगे। सिर्फ दूसरे के दूसरे अभ्यर्थियों के बैठ जाना ही फर्जीवाड़ी फर्जीवाड़ा नहीं होता। फर्जीवाड़ा तमाम प्रमाण पत्र के आधार पर लिया गया नौकरी भी होता है। इसके लिए उन्होंने कहा था कि शैक्षणिक प्रमाण पत्र की हम जांच करेंगे और टीआरई टू के अंतर्गत बहाल शिक्षकों को विशेष रूप से बीएड डिग्री को लेकर हम जांच करेंगे और उन्हीं को नियुक्ति पत्र विद्यालय आवंटित किया जाएगा जिनका प्रमाण पत्र सही होगा। लेकिन आप सभी अवगत है कि ये दोनों कार्य प्रारंभ होते ही गलत नीति के शिकार हो गए और एकाएक उन्होंने छुट्टी पर चले जाने का मन बना लिया और वे चले भी गए। आज वो लौटेंगे कि नहीं, बहुत कम संभावना है, ना के बराबर संभावना है कि दोबारा अपने पद पर बिहार की धरती पर वो लौटेंगे। ऐसे जावाज इंसान को चाहिए था, आना चाहिए था। भले ही कुछ लोगों को दिक्कत हुई होगी, लेकिन हमारी आत्मा कबूल कर रही है कि उनके आने से शिक्षा जगत में सुधार हुआ बिहार की व्यवस्था पर और बिहार का भविष्य पर। साथियों, उनके चले जाने से बहुत सारे विभाग और शिक्षा जगत बेपटरी हो चली है। आइए हम इस पर चर्चा करते हैं कि सबसे पहले बीपीएससी बीपीएससी छह महीनों के लिए लगता है जैसे नींद में चले गए हो। आप सभी अवगत है कि बीते कुछ दिन पहले अतुल प्रसाद महोदय ने ट्वीट के माध्यम से जानकारी दी थी कि टीआरई टू के अंतर्गत जितने भी सीट खाली हो रहे हैं, क्रिएट हो रहे हैं, उनके लिए Supplementary Result के लिए हम कार्य कर रहे हैं। लेकिन क्या क्या कार्य किए जा रहे हैं, आप सोच सकते हैं कि कितने दिन बीत गए, उनके द्वारा रिजल्ट जारी नहीं किया गया। आखिर क्यों नहीं जारी किया गया? ये सब k.k pathak महोदय के चले जाने का परिणाम है। अगर वे रहते तो आज की तारीख में Supplementary Result आ चुका होता।
बीपीएससी इस कदर, उन्होंने बीपीएससी ने कहा, कहना था कि हम टीआरई वन के अंतर्गत भी Supplementary Result जारी करेंगे और उन्होंने सप्लीमेंट्री नहीं ऑब्जेक्शन रिजल्ट जारी किया और वो भी सिर्फ इकतालीस अभ्यर्थियों के रूप में। जिन्होंने ऑब्जेक्शन किया उनका रिजल्ट सुधार कर दे दिया। टीआरई टू के तमाम आप सभी जान ले कि बीस हजार से ऊपर पद क्रिएट है और उन्होंने स्पष्ट शब्दों में कहा था कि जो भी सीट क्रिएट होंगे उस पर Supplementary Result हम जारी करेंगे, तो वो कब जारी किए जाएंगे? ऐसा ना हो, हमें तो लगता है कि ऐसा ना हो कि इसी तरह दिन बढ़ाते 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 इस Supplementary Result को बीपीएससी की ओर से निगल लिया जाए। इससे भी इनकार नहीं किया जा सकता साथियों, लेकिन मैं कहता हूं कि बिहार के तमाम आशावान अभ्यर्थी टीआरई टू के लिए जो Supplementary Result के इंतजार में बैठे हैं वो कभी चैन से नहीं बैठेंगे। उनको Supplementary Result चाहिए तो चाहिए, ये धोखेबाजी और ये बेईमानी नहीं चलेगी और नहीं चलने दिया जाएगा, क्योंकि आपने कहा है तो आपको Supplementary Result देना होगा और वो संख्या कम नहीं, बीस हज़ार से ऊपर की संख्या जा चुकी है, उस तमाम सीटों पर रिजल्ट देना होगा, क्योंकि अभ्यर्थी को आपने दिलासा दिलाया है तो अपनी बयानबाजी पर खरे उतरे और अपने वादे पर खरे उतरे। साथियों, और हम आपको बता दें कि कैसे k.k pathak महोदय के चले जाने से बिहार की शिक्षा व्यवस्था का स्तर नीचे गिर रहा है, वो आपको हम बता दें कि आप जान ले साथियों कि दरभंगा जिले, दरभंगा जिले के अंतर्गत एक शिक्षिका थी जो बीपीएससी से चयनित होकर आई थी, यूपी के रहने वाली थी और वे किसी महिला सिपाही के पति के साथ बीते कल फरार हो चली है। ये शिक्षा का स्तर गिरना नहीं तो क्या हुआ। दूसरा बात साथियों कि सीतामढ़ी की रहने वाली एक शिक्षिका जिनका नाम मनीषा कुमारी था, वो मुजफ्फरपुर जिले के अंतर्गत कार्यरत थी और वे अपने पति को छोड़कर अपने चाचा के संग रहना प्रारंभ कर दी। शिक्षा का स्तर गिरा कि उठा, ये आप सब बता सकते हैं। इतना ही नहीं साथियों, हम आपको बता दें कि मधुबनी जिले के अंतर्गत बेनीपट्टी थाने के अंतर्गत एक विद्यालय जहां की शिक्षिका तेईस वर्षीय शिक्षिका थी, प्राथमिक विद्यालय उड़ैन की शिक्षिका थी, जिन्होंने बीते कल पंखे से फंदे में लटक गई और आत्महत्या कर ली, चाहे इसका वजह कुछ भी हो सकता है। तो शिक्षा का स्तर गिर नहीं रहा है तो क्या हो रहा है? k.k pathak के जाने से आप सभी खुली आंखों से देख सकते हैं। कुछ लोग होते हैं जिनके चेहरे आते ही बड़े-बड़े कीर्तिमान स्थापित हो जाते हैं और कुछ लोग होते हैं जिनके चेहरे देखने से ही बड़े-बड़े सपने टूट जाते हैं और बड़े-बड़े कार्य बिखर जाते हैं। तो ऐसे चेहरे थे जो कीर्तिमान स्थापित करने वाले k.k pathak महोदय के जाने से आज की तारीख में शिक्षा व्यवस्था लचर हो चली है। बीपीएससी चैन की नींद सो रही है। शिक्षा जगत में आखिर फर्जीवाड़े की हम बात करें साथियों, ऐसे भी ज़िले हैं बिहार में जिसके एक प्रखंड में तीन सौ पंचानवे शिक्षकों की टीआरई वन के अंतर्गत बहाली हुई है, उसमें से 122 अभ्यर्थियों के थंब नहीं मिले हैं साथियों। 25 से 30 परसेंट फर्जीवाड़े थंब नहीं मिले हैं। आखिर कितने कितने हद तक फर्जीवाड़ा हुआ है ये तो वक्त बताएगा। हालांकि इन अभ्यर्थियों को एक चांस और दिया गया है, उसके बाद ही खुलासा किया जाएगा कि कितने प्रतिशत अभ्यर्थी बिल्कुल फर्जीवाड़े में सम्मिलित थे। साथियों, हमारे इस वीडियो को आप शेयर कर दें ताकि शिक्षा जगत में एक नया दौर आ सके और बेपटरी हुई पटरी पर आ सके। और साथियों, k.k pathak हमारे इस बिहार में नए पद पर आने चाहिए या फिर नहीं, आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएंगे। हम फिर मिलेंगे आपके साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।